हेलो दोस्तों, आज की क्लास में हम स्पीडि करेंट अफ्यर वार्सी कांग जून एडिसन में दिया गया वस्तुनिष्ट करेंट अफ्यर्स MCQ को सॉल्व करेंगे मेरा नाम प्रियंका है और मेरी क्लास में आप सभी का स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं हाल ही में, हाल ही में किस विश्विद्यालय को UGC से स्रेणी वन का दर्जा मिला है हाल ही में किस विश्विद्यालय को UGC से स्रेणी वन का दर्जा मिला है बिहार केंद्रिय विश्व विद्याले को UGC से स्रेनी वन का दर्जा मिला है किस देश के फोटोग्राफर एलेक्स डॉंसन ने अंडरवाटर फोटोग्राफर आफ दे इयर 2024 का पुरुसकार जीता है स्वेडन हाल ही में बिहार के किस जीले में राज का पहला रिवर फ्रेंड का सिनालान्यास किया गया है बिहार के किस जीले में राज का पहला रिवर फ्रेंड का सिलान्यास किया गया है भोजपूर जीले भारत के किस प्रसिद स्टेडियम का नाम बदल कर निरंजन सा स्टेडियम रखा गया है भारत की किस प्रसिद स्टेडियम का नाम बदल कर निरंजन सा स्टेडियम रखा गया है सौराष्ट क्रिकेट स्टेडियम सौराष्ट क्रिकेट स्टेडियम खेलो इंडिया विंटर गेम्स का चौथा संसकरन कहां आयोजित किया गया जम्मू कस्मीर वैज्यानिक अनुसंधान के लिए जीडी बिर्ला पुरुसकार वैज्यानिक अनुसंधान के लिए जीडी बिर्ला पुरुसकार जीतने वाली पहली महिला वैज्यानिक कौन बनी है अदिती सेंडे अदिती सेंडे जीडी बिर्ला पुरुसकार जीतने वाली पहली महिला वैज्यानिक बनी है हाल ही में कौन भारत का हाल ही में कौन भारत की पहली महिला पिछ क्यूरेटर बनी है जै सिंथा कल्यान वर्स दोजार चौबिस के दादा साहिब फाल के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल एवार्ड्स से किसी बेस्ट फिल्म पुरुसकार मिला वर्स दोजार चौबिस के दादा साहिब फाल के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल एवार्ड्स किसे मिला किसे बेस्ट फिल्म पुरुसकार मिला है जवान जवान फिल्म हाल ही में राय सीना डायलोग के किस संस्करन का आयोजन नई दिल्ली में चतुरंगा संघर्स परतियोगता सहयोग निर्मान विशय के साथ हुआ नवे संस्करन इंटरनेशनल सोलर इलाइंस ISA इंटरनेशनल सोलर इलाइंस का 119 सदस्य देश कौन बना है माल्ता बाफ्टा इवोर्ट्स बाफ्टा इवोर्ट्स दोजा 24 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरुसकार मिला है ओपन हाइमर हाल ही में काजी नेमू किस राज का राज क्या फल बना है असम राज का असम राज का काजी नेमू राज की अफल बना है किस प्रख्यात लेखक और कॉंग्रेसी नेता को फ्रांस के सर्वोच नागरिक सम्मान नाइट ओफ दे लिजन ओफ ओनर से सम्मानित किया गया है ससी थुरूर किस देश की महिला क्रिकेटर एमी हंटर ने जनवरी दोजर चौबिस के लिए ICC प्लेयर ओफ द मन्त का सम्मान जीता है ICC आयरलेंड 13 फरवरी को किनके जन्म दिन पर राष्ट महिला दिवस मनाया जाता है सरोजनी नाइडू सरोजनी नाइडू के जन्म दिन पर राष्ट महिला दिवस 13 फरवरी को मनाया जाता है हाल ही में हाल ही में करपूरी ठाकूर लाल कृष्ण अडवानी नरसिम्हा राओ चौधरी चरन सिंग और एमे स्वामी नाथन को भारत रत्न सम्मान मिला है इस प्रकार अब तक कूल कितनी हस्तियों को यह पुरुस्कार मिला है 53 हस्तियों को किस प्रसिद सिक्छक को किस प्रसिद भारतिय सिक्छक को UAE का गोल्डन विजा मिला है किस प्रसिद भारतिय सिक्छक को UAE का गोल्डन विजा मिला है आनंद कुमार हाल ही में अरुनाचल प्रदेश में दो नए जीले कई पन्योर और बिचोम हाल ही में अरुनाचल प्रदेश में दो नए जीले बनाने की घोशना हुई है राज में जीलो की संख्या कितनी हो गई है 28 समान नागरिक सहिंता समान नागरिक सहिंता बिल लागू करने वाला भारत का पहला राज कौन बन गया है उत्राखंड उत्राखंड समान नागरिक सहिंता बिल लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है भारत रत्न भारत रत्न समान पाने वाले पचासवे सक्स कौन बने है लाल कृष्ण अडवानी भारत रत्न समान पाने वाले पचासवे सक्स बने है हाल ही में कौन भारत्य सेना की पहली सुबेदार बनी है प्रिती रजक भारत्य सेना की पहली महिला सुबेदार बनी है एक फर्वरी दोजार चौबिस को भारत्यत तट रक्षक बल आई सी जी ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है अर्तालिसवा तेरा फर्वरी दोजार चौबिस को पी एम सुर्य घर तेरा फर्वरी दोजार चौबिस को पी एम सुर्य घर मुफ्त बिजली योजना को किसने लौंच किया है नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी ने पी एम सुर्य घर मुफ्त बिजली योजना लौंच किया है हाल ही में जारी वर्स हाल ही में जारी वर्स 2023 की भ्रष्टा चार्य अवधार्ना सूचकांक में भारत को 180 देशों में कौन सा अस्थान मिला है 93 अस्थान भारत को मिला है सरक सुरक्षा बल सरक सुरक्षा बल लौंच करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन बना है पंजाब पंजाब राज्य सरक सुरक्षा बल लौंच करने वाला भारत का प्रथम राज्य बना है अस्ट्रेलियन ओपेन 2024 में महिला एकल का खिताब किसनी जीता है? एरिना सवालेंका 28 जन्वरी 2024 को महान स्वतंतरता सेनानी लाला लाजपत राय की कौन सी जयनती मनाई गई? 28 जन्वरी 2024 को महान स्वतंतरता सेनानी लाला लाजपत राय की कौन सी जयनती मनाई गई? 159 जयनती मनाई गई? अस्ट्रेलियन ओपेन 2024 में पुरूस एकल का खिताब किसनी जीता है? यानिक सीनर तीन दिवस्य अंतराष्ट गीता महत्सब का आयोजन कहां किया गया? कोलेंबो Film Fair Awards 2024 Film Fair Awards 2024 में रनवीर कपूर को किस फिल्म के लिए बेस्ट एक्टर का पुरूसकार मिला? एनिमल फिल्म के लिए रनवीर कपूर को बेस्ट एक्टर का एवार्ट्स मिला? किस राज में किस राज में पुलिसिंग के तहत सेल्फ बैलेंसिंग इलेक्ट्रिक स्कूटर लौन्च किया गया? किस राज में स्मार्ट पूलीसिंग के तहत सेल्फ बैलेंसिंग एलेक्ट्रिक स्कुटर को लॉंच किया गया उत्राखंड राज ICC Awards 2023 में किस देश की महिला क्रिकेटर नेट सीवर ब्रांट कुछ साल की सर्व स्रेष्ट खिलारी का पुरुसकार मिला है ICC Awards 2023 में पुरुस क्रिकेटर को साल का सर्व स्रेष्ट खिलारी का पुरुसकार मिला है Pets Cummings, Australia चंद्रमा पर पहुचने वाला अब तक का पाँचवा देश कौन बना है जापान चंद्रमा पर पहुचने वाला अब तक का पाँचवा देश बना है हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल ने किस ओप्रेशन के तहद 549 से अधिक बच्चों को उनकी परिवार से मिलाया है रेलवे सुरक्षा बल ने किस ओप्रेशन के तहद 549 से अधिक बच्चों को उनकी परिवार से मिलाया है ओप्रेशन नन्हे फरिस्ते कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड को ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए किस के साथ समझोता किया है BPCL के साथ BPCL के साथ समझोता किया है हाल ही में कितने बच्चों को वर्ष दोजार चौबिस का प्रधान मंत्री राष्ट्य बाल पुरुसकार दिया गया है 19 हाल ही में KPP KPP नामबियार पुरुसकार से सम्मानित किया गया है किस IIT ने भारत के सबसे बड़े ड्रोन पुरुसकार से सम्मानित किया गया है IIT गोहाटी भारत की सबसे बड़े ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन प्लांट की अस्थापना कहां की जाएगी विसाखा पत्नम में भारत की सबसे बड़े ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन प्लांट की अस्थापना की जाएगी नौ सैनिक अभ्यास मिलन 2024 का आयोजन कहां किया गया है विसाखा पत्नम विसाखा पत्नम हाल ही में हिमालियन बास्केट हाल ही में हिमालियन बास्केट की सुरुवात किस राज में की गई है उत्राखंड राज में उत्राखंड राज में हिमालियन बास्केट की सुरुवात की गई है केंद्रिय मंत्री अस्विनी वैसनव किस राज से राजसभा सदस्य न्युक किये गए केंद्रिय मंत्री अस्विनी वैसनव किस राज से राजसभा सदस्य चुने गए है उरिशा उरिशा राज्च से ACI Indoor Athletics चैंपियनसीप में भारत ने कितने पदक जीते चार पदक जीते हैं किस पूरूस क्रिकेटर को जनवरी 2024 के लिए ICC Player of the Month का सम्मान मिला है सामर जोसेफ सामर जोसेफ वेस्ट इंडिस के खिलारी है भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन कहां किया गया भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन संभलपूर में किया गया सेन अभ्यास सांती प्रयास फोड का आयोजन किस देश में किया जाए किस देश में किया गया नेपाल देश में मत दाता जागरुकता अभ्यान के तहद पंजाब के स्टेट आइकन के रूप में किसी नामित किया गया है मत दाता जागरुकता अभ्यान के तहद पंजाब के स्टेट आइकन के रूप में किसी नामित किया गया है सुभम गिल हैनली पासपूर्ट इंडेक्स 2024 में भारत की रेंग क्या है? हैनली पासपूर्ट इंडेक्स 2024 के भारत की रेंग क्या है? 85 प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज में स्रीकलिक धाम मंदिर की अधार सीला रखी है? उत्तर प्रदेश राज में 58 ग्यान पुरुसकार 58 ग्यान पुरुसकार के लिए किसे नामित किया गया? ओप्सन A गुलजार ओप्सन B जगत गुरूर राम भद्राचार्य सही उत्तर होगा ओप्सन D, A और B दोनो गुलजार और जगत गुरूर राम भद्राचार्य को 58 ग्यान पुरुसकार के लिए नामित किया गया है PM विश्वकर्मा योजना PM विश्वकर्मा योजना किस मंत्राले द्वारा सुरू किया गया है? सुक्ष्म लगू और मध्यम उद्यम मंत्राले द्वारा PM विश्वकर्मा योजना सुरू किया गया है किस राज में को मूरा वेली रेलवे स्टेशन की अधार सीला रखी गई है तेलांगना राज में को मूरा वेली रेलवे स्टेशन की अधार सीला रखी गई है उत्तर प्रदेश में मुख्य मंत्री कन्या सुमंगला योजना मुख्य मंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहट सालाना अनुदान बढ़ाकर कितना कर दिया गया है 25,000 रुपए पीएम मोदी ने किस राज में बीर लाचित बढ़ फूकन की 125 फूट उची प्रतीमा का अनावरन किया असम राज में किस राज विधान सभा में यूनिफर्म सिविल कोर्ट बिल पेस किया गया उत्राखंड राज विधान सभा में बिहार विधान सभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है नंद की सोड यादव को बिहार विधान सभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है राश्ट्य महिला दिवस प्रतिवर्स कब मनाया जाता है 14 फरवरी पहले डिजिटल एंडिया फ्यूचर रिस्कल्स समीट का आयोजन कहां किया गया पहले डिजिटल एंडिया फ्यूचरी स्किल्स समीट का आयोजन कहां किया गया गुहाटी हाल ही में किस राजसरकार ने स्वयम योजना लॉंच की है उड़िसा राजसरकार ने स्वयम योजना लॉंच की है भारत की सिद्यूब पर नया नेवल बेस अस्थापित करने जा रहा है भारत किस द्यूप सम्हू पर नया नेवल बेज अस्थापित करने जा रहा है ओप्सन A मिनिकाई, ओप्सन B अगाती सही उत्तर होगा ओप्सन C, A और B दोनो मिनिकाई और अगाती भारत द्यूप सम्हू का नया नेवल बेज अस्थापित करने जा रहा है गुपतेश्वर फॉरेस्ट किस राज में है जिसे राज के बायो डाइवर्सिटी हेरिटेज साइट्स के रूपे नामित किया गया है उरीसा राज में गुपतेश्वर फॉरेस्ट है जिसे राज के बायो डाइवर्सिटी हेरिटेज साइट्स के रूप में नामित किया गया है प्रसिद जैन संत आचार्य विद्या सागर महराज प्रसिद जैन संत आचार्य विद्या सागर महराज का निधन हो गया उसका जन्म किस राज में हुआ था? करनाटक राज्य में भारत के पहली चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ दिव्यंग जनरल विपिन रावत की प्रतिमा का अनावरन कहां किया गया देहरा दून हाल ही में किन दो देशों में UPI Payment System लाँच किया गया है सिरिलंका और मौरिसस में UPI Payment System लाँच किया गया है हाल ही में चेन्नेई Open Tennis Tournament का एकल खिताब किसने जीता सुमित नागल ने चेन्नेई Open Tennis Tournament का खिताब जीता है दक्षिन भारत संस्कृतिक केंद्र दक्षिन भारत संस्कृतिक केंद्र की अस्थापना किस सहर में की गई है हैद्राबाद ICC Under 19 ICC Under 19 विश्व कब 2024 का खिताब किस देश ने जीता अस्ट्रेलिया देश ने ICC Under 19 विश्व कब 2024 का खिताब जीता वंडे में वंडे में दोहरा सतक बनाने वाले पहले स्री लंकाई क्रिकेटर कौन है पथूम निसांका पथूम निसांका 20 फरवरी को किस राज ने अपना 38 राज अस्थापना दिवस मनाया अरुनाचल प्रदेश अरुनाचल प्रदेश राज ने 20 फरवरी को अपना 38 राज अस्थापना दिवस मनाया बिहार लोग सेवा आयोग कि नए अध्यक्ष कौन न्युक्त किये गए है बिहार लोग सभा आयोग के नए अध्यक्ष न्युक्त किये गए हैं वर्ल्ड गवर्रमेंट समीट दोजर चोबिस का आयोजन कहा किया जाएगा दुबई में वन नेशन वन इलेक्षन समीटी के अध्यक्ष कौन है रामनात कोविंद वन नेशन वन इलेक्षन समीटी के अध्यक्ष है भारत के साथ सेफ विमेंज भारत के साथ सेफ विमेंज अंडर 19 चैंपियंशिप का संयुक्त विजेता किसी घोसित किया गया बांगलादेश साथवे हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन किस सहर में किया गया थाइलेंड हाल ही में विद्यान जली स्कॉलर सी प्रोग्राम किसने लॉंच किया धर्मेंद्र प्रधान धर्मेंद्र प्रधान विद्यान जली स्कॉलर सी प्रोग्राम लॉंच किया है किस देश ने भारतिय नागरिकों के लिए वीजा मुक्त यात्रा की घोशना की है किस देश ने भारतिय नागरिकों के लिए वीजा मुफ्त यात्रा की घोशना की है इरान देश ने दीन बंदू छोटू राम थर्वल पावर प्लांट किस राज में इस्तित है हर्याना राज में दीन बंदू छोटू राम थर्मल पावर प्लांट इस्तित है इंडिया एनरजी वीग दोजार चौबिस का आयोजन किस राज में किया गया गोवा राज में इंडिया एनर्जी वीक 2024 का आयोजन किया गया है देश के पहले डिजिटल राष्ट पुडालेक संग्डाले की अधार सिला कहां रखी गई हाइद्राबाद पहले बिन्स्टेक एक्वेटिक्स चैंपियनसीप का आयोजन किस सहर में हुआ नई दिल्ली में मेरा गाउ मेरी धड़ोहर प्रोग्राम किस मंत्राले की एक पहल है संस्क्रीत मंत्राले की एक पहल है मेरा गाउ मेरी धड़ोहर प्रोग्राम वर्तमान में RCS RCS उडान योजना के तहत देश में कितने एर रूट संचालित किये जा रहे हैं वर्तमान में RCS उडान योजना के तहत देश में कितने एर रूट संचालित किये जा रहे हैं 519 519 17 फरवरी 2024 को 17 फरवरी 2024 को इसरो द्वारा GS LV F-14 रॉकेट की मदद से 20 मौसम को लाँच किया गया INSET 3DS UNIFIED PAYMENT INTERFACE UNIFIED PAYMENT INTERFACE UPI स्विकार करने वाला पहला यूरोप्य देश कौन बना है? UPI स्विकार करने वाला पहला यूरोप्य देश कौन बना है? फ्रांस पैमी एवर्ट सोजा 24 में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्वम का एवर्ट किसने जीता? दिस मोवमेंट हाल ही में इसस्पेस में सर्वाधिक समय बिताने का रिकॉर्ड किसने बनाया? आलेग कोनो नैंको ने इस्पेस में सरवादिक समय बिताने का रिकॉर्ड बनाया है केंद्र ने लखपती दीदी योजना के लक्च को बढ़ा कर कितना दर कर दिया है तीन करोड उत्राखंड युनिफॉर्म सिविल सर्विस उत्राखंड युनिफॉर्म सिविल कोड कमिटी के अध्यक्ष कौन है रंजना प्रकास देशाई उत्राखंड युनिफॉर्म सिविल कोड कमिटी के अध्यक्ष है वायू सेना द्वारा अभ्यास वायू सक्ति 24 का आयोजन कहां किया गया जसल मेर भारत्य क्रिकेटर यसस्वी जैसवाल ने किस देश के खिलाफ अपना पहला टेश्ट सतक बनाया वेस्ट इंडीज वेस्ट इंडीज अंत्रीम बजट 2024 में किस मंत्राले को सबसे अधिक बजट आवंटित किया गया है अंत्रीम बजट 2024 में किस मंत्राले को सबसे अधिक बजट आवंटित किया गया है रक्षा मंत्री रक्षा मंत्राले भारत सरकार ने भारत सरकार ने हाल ही में किस एरपोर्ट को इंटरनेशनल एरपोर्ट का दर्जा दिया है भारत सरकार ने हाल ही में किस एरपोर्ट को इंटरनेशनल एरपोर्ट का दर्जा दिया है सूरत हवाई अड़ा पुर्वत्तर भारत पुर्वत्तर भारत के पहले नेचुरोपैथी होस्पिटल की नीव कहां रखी गई है डिब्रुगर F.I.H. हौकी 5S महिला विश्व कप का खिताब किसने जीता F.I.H. हौकी 5S महिला विश्व कप का खिताब किसने जीता नीदर लेंड I.S.S.F. विश्व कप 24 में पुरुसों की 10 मीटर एयर राइफल सुटिंग इनवेंट I.S.S.F. विश्व कप 24 में पुरुसों की 10 मीटर एयर राइफल सुटिंग इवेंट्स में गोल्ड जीता है I.S.F. क्लास क्रिकेटर I.S.F. क्लास क्रिकेट में सबसे अधिक तेहिरा सतक लगाने वाले बल्लेवाज कौन बने हैं? तन्मय अग्रवाल तन्मय अग्रवाल फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे तेज तेहिरा सतक लगाने वाले बल्लेवाज बने हैं? किस राज सरकार? किस राज सरकार ने सरक सुरक्छा बल की सुरुवात की है? पंजाब राज सरकार ने सरक सुरक्छा बल की सुरुवात की है? ट्रिलियन का बाजार पुंजी करन पार करने वाली दुनिया की दूसरी कमपनी कौन बनी है? ट्रिलियन का बाजार पुंजी करन पार करने वाली दुनिया की दूसरी कमपनी कौन बनी है? माइक्रोसॉफ्ट कमपनी माइक्रोसॉफ्ट कमपनी ट्रिलियन का बाजार पुंजी करन पार करने वाली दुनिया की दूसरी कमपनी बनी है? तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक सेर सब्सक्राइब कीजिए मिलती हूँ मैं पार्ट फाइब के साथ अगली क्लास में जैहिन थाइंक यू